अस्सलाम वालेकुम students, my name is Waqar Arshad, I am your biology teacher. Previous lecture में चैप्टर नंबर 13 हमने स्टार्ट किया था और चैप्टर नंबर 13 में हमने स्केलेटल सिस्टम के इंट्रोडक्शन को डिस्कस किया था। आज हम मूव करेंगे स्केलेटल सिस्टम की फर्दर डिटेल की तरफ। लास्ट टाइम कार्टिलेज तक डिस्कस करने के बाद आज हमारा टॉपिक होगा बोन से रिलेटेड। आइए चलते हैं व्हाइट बोर्ड की तरफ। डियर स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर का जहाँ तक ताल्लुक है उसको आपने यकीनन याद कर लिया होगा। आज हम नेक्स्ट लेक्चर को डिस्कस करने जा रहे हैं और आप लोगों ने ये बात जहन में रखनी है कि आज का लेक्चर भी समझने के बाद आपने याद कर लेना है। आइए चलते हैं लेक्चर की स्टार्टिंग की तरफ। लास्ट लेक्चर में इंट्रोडक्शन ऑफ skeleton पढ़ा हमने। लास्ट लेक्चर में इंट्रोडक्शन ऑफ skeleton में हमने Support & Movement के हवाले से डिस्कशन की। हमने डिस्कस किया मूवमेंट और लोकोमोशन में बेसिक डिफरेंस क्या होता है। हमने डिस्कस किया स्केलेटल सिस्टम की डेफिनेशन क्या होती है और हमने डिस्कस किया कि स्केलेटल सिस्टम के फंक्शंस क्या हैं। उसके बाद हमने ये भी डिस्कस किया कि स्केलेटल सिस्टम के पार्ट्स कौन-कौन से हैं। कार्टिलेज को डिस्कस करने के बाद अब हम मूव करते हैं बोन की डिटेल की तरफ। सवाल ये पैदा होता है कि बोन किसको कहा जाता है। स्टूडेंट्स, बोन कहा जाता है आपके जिस्म में पाए जाने वाले ऐसे हार्ड कनेक्टिव टिश्यू को जो हार्डेस्ट टाइप ऑफ टिश्यू है, सख्त तरीन किस्म है टिश्यू की। इसकी डेफिनेशन हम यूं कर सकते हैं, it is the hardest connective tissue in the body. यहां पर एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ कनेक्टिव। कनेक्टिव कनेक्शन से है, कनेक्शन का मतलब जोड़ना है। तो ये ऐसा टिश्यू है हमारे जिस्म में जो हमारे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को आपस में जोड़ देता है। ये हमारे जिस्म में पाए जाने वाली कनेक्टिव टिश्यू की वो किस्म है कि जो हार्डेस्ट है, जो सख्त तरीन है। स्टूडेंट्स, इस कनेक्टिव टिश्यू की फर्दर डिटेल्स क्या हैं? फंक्शंस। कनेक्टिव टिश्यू होने के नाते इसके कुछ फंक्शंस हैं और वो मूवमेंट है, वो सपोर्ट है, वो प्रोटेक्शन है, वो मुख्तलिफ मटेरियल्स की स्टोरेज है। सबसे पहले कनेक्टिव टिश्यू होने के नाते बोन हमें हरकत करने में फैसिलिटेट करती है, हमें हरकत करने में मदद देती है। नंबर दो, सपोर्ट भी हमें इन हड्डियों ही की वजह से मिलती है। हमारे पूरे जिस्म को जो सहारा मिलता है वो हड्डियों के इस ढांचे की वजह से मिलता है। नंबर तीन, प्रोटेक्शन। हड्डियां हमारे जिस्म की हिफाजत करती हैं, हमारे जिस्म के अंदरूनी नाजुक आज़ा को प्रोटेक्ट करती हैं। मिसाल के तौर पर हमारी चेस्ट कैविटी में जो स्टर्नम है, चेस्ट बोन है, आपकी छाती की हड्डी है, ये आपके जिस्म के अंदर मौजूद ऑर्गन्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। मिसाल के तौर पर आपकी चेस्ट कैविटी में रिब्स हैं, पसलियां हैं, पसलियां आपके दिल की हिफाजत करती हैं, आपके फेफड़ों की हिफाजत करती हैं और नाजुक आज़ा जो कि आपके पेट में पाए जाते हैं उनको महफूज बनाती हैं। उसके बाद मूव करते हैं फर्दर डिटेल की तरफ। Store R B Cs, W B Cs and minerals. R B Cs किसको कहा जाता है? R B C S, red blood cells. W B C किसको कहा जाता है? W B C S, white blood cells. और मिनरल्स, मिनरल्स में कैल्शियम, फॉस्फेट जैसे मिनरल्स, ये सारी चीज़ें आपकी Bones में प्रोड्यूस होती हैं, स्टोर होती हैं और आपके जिस्म को मजबूती फराहम करने में मदद देती हैं। तो आइए नेक्स्ट डिटेल को समझने के लिए हम चल रहे हैं नेक्स्ट वाइट बोर्ड की तरफ। जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है इन हड्डियों की स्ट्रक्चर क्या होती है। जिन हड्डियों का हम तज़किरा कर रहे हैं इनकी बनावट अल्लाह ताला ने कैसी रखी है। अगर आप इसको समझना चाहें तो आप देख सकते हैं ये एक हड्डी है, हड्डी की डायग्राम है। इस हड्डी में दो पोर्शंस हैं। वो दो पोर्शंस कौन से हैं? एक बाहर वाली लेयर है और एक अंदर वाली लेयर। बाहर वाली लेयर हार्ड लेयर है, सख्त है, मजबूत है, जबकि अंदर वाली लेयर नर्म है, स्पॉन्जी है, पोरस है, सुराखों वाली है। स्टूडेंट्स, बाहर वाली लेयर में ब्लड वेसल्स नहीं होती, मिनरल्स स्टोर नहीं होते हैं, जबकि अंदर वाली लेयर, इनर लेयर के अंदर ब्लड वेसल्स मौजूद होती हैं, बोन मैरो होती है जिसको हड्डियों का गूदा कहा जाता है। इस डायग्राम को थोड़ा सा एलेबोरेट कर लीजिए। यहाँ पर ये आउटर लेयर है, इसको कंपैक्ट बोन कहा जाता है, और इसके साथ ये इनर लेयर है कि जिसको स्पॉन्जी बोन का नाम दिया जाता है, स्पॉन्जी बोन। जबकि यहां पर आप देख सकते हैं ये रेड कलर के डॉट्स इंडिकेट कर रहे हैं आर बी सीज को। और ये पूरे का पूरा अंदर वाला मटेरियल स्टूडेंट्स ये बोन मैरो का है, ये एक बोन की स्ट्रक्चर है। हमें ये समझ आया कि एक बोन के दो पार्ट्स हैं, या हम यूं भी कह सकते हैं कि एक बोन में टू टाइप्स ऑफ लेयर हैं। वो टू टाइप ऑफ लेयर्स कौन सी हैं? आउटर लेयर जो कि कंपैक्ट बोन है और इनर लेयर जो कि स्पॉन्जी बोन है। Outer hard layer is known as compact bone, inner spongy layer, porous layer is known as spongy bone. Student, bones के मैच्योर सेल्स को ऑस्टियोसाइट कहा जाता है। जिस तरह से कार्टिलेज के मैच्योर सेल्स को कॉन्ड्रोसाइट का नाम दिया जाता है, Bones के मैच्योर सेल्स को ऑस्टियोसाइट का नाम दिया जाता है। जिस तरह से कार्टिलेज में मैट्रिक्स मौजूद होता है, इसी तरह बोन मैट्रिक्स के अंदर ऑस्टियोसाइट्स मौजूद होते हैं और उसके साथ साथ कोलेजन फाइबर्स के धागे भी मौजूद होते हैं। मज़ीद मजबूती के लिए इसके अंदर मिनरल्स भी स्टोर होते हैं और बोन मैरो में red blood cell, white blood cell भी प्रोड्यूस होते हैं। स्टूडेंट, स्ट्रक्चर को डिस्कस करने के बाद मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, और वो है इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन। बड़ी हैरान कुन बात है, जब एक बच्चा पैदा होता है उसके जिस्म में 300 Bones होती हैं। कितनी हड्डियां होती हैं? 300 Bones होती हैं, लेकिन ये नर्म होती हैं। बच्चे की नशोनुमा होती है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होती है और बहुत सी हड्डियां आपस में फ्यूज कर जाती हैं, मिल जाती हैं और एडल्ट बॉडी में एक बालिग इंसान के जिस्म में 206 हड्डियां रह जाती हैं। स्टूडेंट, ये इंतहाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑब्जेक्टिव टाइप में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, हमारे जिस्म में कुल हड्डियों की तादाद कितनी है, तो आप बता सकते हैं 206। और एक और इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन ये है कि कार्टिलेज में हमने डिस्कस किया था, कार्टिलेज में एक ही टाइप के सेल्स होते हैं, जबकि bone different types of cells पर मुश्तमिल होती है। Let's move toward next topic, components of skeleton. Student, skeleton के अज्जा कौन से हैं, हिस्से कौन से हैं? दो हिस्से हैं, वो दो मेजर पार्ट्स हैं, axial skeleton और appendicular skeleton. अगर आप नाम पर थोड़ा सा गौर करें तो नाम ही अपने आप का तारुफ है। मिसाल के तौर पर axial skeleton, एक्सियल एक्सिस से है, आपकी बॉडी के बिल्कुल मिड में, बिल्कुल दरमियान में जो आपके skeleton का पार्ट है, ये axial skeleton कहलाता है, जो कि एक्सिस का काम करता है। जबकि appendicular skeleton ये एक्सिस के साथ जुड़ा हुआ है, जोड़दार है और ये मुश्तमिल है आपके कंधों पर, आपके बाजुओं पर, आपके आपके जिस्म के निचले हिस्से पर, जिसमें टांगे हैं और पाँव हैं। डिटेल को समझने के लिए आइए चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक है axial skeleton. Axial skeleton हमारा नेक्स्ट टॉपिक है और axial skeleton उस skeleton को कहा जाता है जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पर मुश्तमिल होता है और इसमें हेड और ट्रंक शामिल हैं। लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस लंबाई के रुख पर लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस इसको कहा जाता है। Axial skeleton में 206 में से 80 Bones मौजूद होती हैं, यानी 206 हड्डियों में से 80 हड्डियां ऐसी हैं कि जो आपके axial skeleton का पार्ट हैं, जो कि आपकी बॉडी में एक्सिस का काम करता है। वो कौन-कौन सी हड्डियां हैं? सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपने सर से। इंसानी जिस्म का जो सर है, जो हेड है, उसके अंदर कितनी Bones होती हैं? टोटल 80 Bones, जिसमें से आपके हेड में 22 Bones होती हैं। 22 में से 14 ऐसी हैं जो आपके फेस पे हैं। आपके चेहरे पर 14 हड्डियां हैं। आपका चेहरा 14 हड्डियों के मिलने से बना है, जबकि बाकी 8 हड्डियां आपकी खोपड़ी का हिस्सा हैं, आपके स्कल का पार्ट हैं। वो हड्डियां जो आपकी खोपड़ी को बनाने वाली हैं वो क्रेनियल Bones कहलाती हैं। आपकी खोपड़ी की हड्डियां और आपके चेहरे की हड्डियां दोनों को मिलाकर स्कल Bones का नाम दिया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट ईयर। स्टूडेंट्स, आपके ये जो दो कान हैं, हर कान में 3 हड्डियां मौजूद हैं। इन 3 हड्डियों को मिडल ईयर ऑसिकल्स का नाम दिया जाता है। इन 3 हड्डियों के नाम क्या हैं? मेलियस, इनकस और स्टेपीज। 3 हड्डियां इस कान में हैं, 3 हड्डियां इस कान में मौजूद हैं। उसके बाद नेक्स्ट मूव करते हैं आपकी नेक रीजन की तरफ। आपके नेक रीजन में जो बोन है उसको नाम देते हैं हायोइड बोन का। हायोइड बोन वो हड्डी है जो आपकी गर्दन में मौजूद होती है। नेक्स्ट पार्ट हमारे बॉडी ट्रंक का चेस्ट कैविटी है। चेस्ट कैविटी में जो हड्डी है उसको हम नाम देते हैं स्टर्नम का। स्टर्नम के साथ 12 और 12 पसलियां दाएं और बाएं मौजूद हैं और ये 24 कुल मिलाकर पसलियों की तादाद बनती है हमारे जिस्म में।
जी स्टूडेंट्स, उसके बाद अपनी बैकबोन की तरफ गौर कीजिए तो आपकी रीढ़ की हड्डी में जो छोटी-छोटी हड्डियां हैं, वो हड्डियां जिनके मिलने से ये हड्डी बनती है वो वर्टिब्री कहलाती हैं। और वर्टिब्रल कॉलम में ऐसी तैंतीस हड्डियां हैं जिनके मिलने से वर्टिब्रल कॉलम बनता है। कुल मिलाकर ये अस्सी हड्डियां हैं जो आपके axial skeleton का पार्ट हैं, जो कि एक्सिस का काम करता है। इसके बाद दूसरा हिस्सा, दूसरा Components skeleton का appendicular skeleton कहलाता है। Appendicular skeleton मुश्तमिल है आपके शोल्डर्स पे, आपके आर्म्स पे, आपके हैंड्स पे, आपकी हिप पे, आपकी लेग्स पे और आपके पाँव पे। स्टूडेंट्स, वो कौन सी हड्डियां हैं, कितनी कितनी तादाद में पाई जाती हैं, इनको डिस्कस कर लेते हैं। पेक्टोरल गर्डल, शोल्डर और उसके साथ जॉइंटेड Bones पर मुश्तमिल है। इसी तरह पेल्विक गर्डल, हिप और उसके साथ जॉइंटेड Bones पर मुश्तमिल है। यानी हम ये कह सकते हैं कि appendicular skeleton के दो मेन पार्ट्स हैं। वो दो मेन पार्ट्स पेक्टोरल गर्डल और उसके साथ जुड़ी हुई हड्डियां, और पेल्विक गर्डल और उसके साथ जुड़ी हुई हड्डियां। पेक्टोरल गर्डल आपके शोल्डर, आपके आर्म्स और आपके हैंड्स पर मुश्तमिल है, जबकि पेल्विक गर्डल आपकी हिप्स पे, आपकी टांगों पे और आपके पाँव पर मुश्तमिल है। किस जगह पर कितनी हड्डियां पाई जाती हैं, इनको डिस्कस करने के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। Students, pectoral girdle, pectoral girdle में कितनी हड्डियां होती हैं, आइए देखते हैं। पेक्टोरल गर्डल में शोल्डर Bones फोर होती हैं, आर्म्स बोन सिक्स होती हैं और हैंड में जो Bones हैं वो फिफ्टी फोर होती हैं। आपके कंधे की हड्डियां चार हैं, आपके बाजुओं की हड्डियां छः हैं, आपके हाथों की हड्डियां चौवन हैं। चार हड्डियां ये हैं, तीन हड्डियां इस बाजू में, तीन हड्डियां इस बाजू में, सत्ताईस हड्डियां। हैरान कुन, आपके हाथ में सत्ताईस हड्डियां हैं। एक हाथ में ट्वेंटी सेवन Bones हैं और दूसरे हाथ में भी इतनी ही Bones पाई जाती हैं। इसके बाद यहां तक ये मुकम्मल हो जाता है। नेक्स्ट है पेल्विक गर्डल। पेल्विक गर्डल में हिप Bones दो हैं, उसके बाद आपकी दो टांगे हैं और दो टांगों में तीन और तीन हड्डियां हैं।
उसके बाद आपके पाँव हैं और दोनों पाँव में 27 और 27 हड्डियां हैं, जिनको कुल मिला के 54 Bones डिक्लेयर किया जा सकता है। स्टूडेंट, आप अपने पूरे skeleton पर गौर करें तो अल्लाह ताला ने बहुत ज़बरदस्त अंदाज से इसकी तरतीब बनाई है। इसको बेहतरीन तरीके से अरेंज करके हमारे जिस्म के अंदर डिज़ाइन किया है। हमारे जिस्म के ढांचे का हर हिस्सा अपनी बेहतरीन पोजीशन पर मौजूद है। axial skeleton में जितनी हड्डियां मौजूद हैं वो अपनी असल जगह पर अपने काम के मुताबिक उसी शक्ल सूरत के एतबार से बनाई गई हैं। appendicular skeleton में जितनी हड्डियां मौजूद हैं वो अपनी पोजीशन के एतबार से अपने काम के मुताबिक बिल्कुल उसी डायरेक्शन में और उसी शक्ल सूरत में तरतीब दी गई हैं। ये सारा टॉपिक दिलचस्पी से खाली नहीं है, इसको पढ़ लीजिएगा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, अच्छी तरह से लर्न कर लीजिएगा। स्टूडेंट, इस टॉपिक में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से लॉन्ग क्वेश्चन भी आ चुका है और मुख्तलिफ शॉर्ट क्वेश्चंस भी बनते हैं। ऑस्टियोसाइट से क्या मुराद है, इसी तरह बोन की डेफिनेशन क्या है, कंपैक्ट और स्पॉन्जी बोन में डिफरेंस क्या है, बोन की स्ट्रक्चर क्या है, इसी तरह एक्सियल और appendicular skeleton में डिफरेंस क्या है। ये मुख्तलिफ सवालात हैं कि जो इस टॉपिक में बन सकते हैं। आपने इन तमाम सवालात को अच्छी तरह से याद कर लेना है। अगले lecture तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।